नमस्कार, एक बार फिर हमारे दर्शकों का Dharm Gyan में स्वागत है। मैं हूं आपके साथ kavita और मेरे साथ मौजूद है हमेशा की तरह दैवज्ञ डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी ज्योतिर्विद जी, जिनके साथ मैं हमेशा राजनेताओं की कुंडली का विश्लेषण करती आई हूं और साथ ही इनकी अब तक की की गई जितनी भी राजनीतिक भविष्यवाणियां हैं वो सच साबित हुई हैं। सर, एक बार फिर आपका स्वागत है।
जी नमस्कार, सभी दर्शक वृंदों को हृदय के अंतःकरण से नमस्कार, वंदे मातरम। उलंग सिंधोः सलिलं सलीलं यः शोकवर्णिं जनकात्मजाया आदाय ते नैव ददाह लङ्कां नमामि त्वं प्राञ्जलिराञ्जनेयं मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वा नरयूथमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। प्रविशि नगर की जय सब काजा, हृदय राखी को शलपुर राजा, मंगल भवन यमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजर बिहारी, माम अभिरक्षय रघुकुल नायक, धृतवर चाप रुचिर कर सायक, प्रणव पवन कुमार खलवन पावक ज्ञान गना, जाशु हृदयागार बसहि राम शर चापुधरा। ओम हं हनुमते नमः।
जय सीताराम। तो आज मैं Dr Tripathi जी के साथ एक ऐसी शख्सियत की राजनीतिक कुंडली का विश्लेषण करने जा रही हूं जिन्होंने हाथ में कमल थाम अपनी राजनीतिक पारी की शुरुआत की, लेकिन 2019 चुनाव से पहले ऐन मौके पर उन्होंने कांग्रेस का हाथ थाम लिया। हम बात कर रहे हैं कांग्रेसी नेता नवजोत सिंह सिद्धू की, जो कि कई मुद्दों को लेकर सुर्खियों में बने रहे, फिर चाहे कमर बाजवा को गले लगाना हो या फिर अपने दोस्त इमरान खान के शपथ समारोह में शामिल होना हो। अब जो कि एक बार फिर नवजोत सिंह सिद्धू के खासकर Delhi में प्रदेश अध्यक्ष की कमान सौंपे जाने की खबरें सामने आ रही हैं, ऐसे में क्या कहता है नवजोत सिंह सिद्धू का राजनीतिक, मतलब उनकी राजनीतिक कुंडली क्या कहती है, आइए एक बार फिर से इस पर चर्चा करते हैं Dr Tripathi जी के साथ। सर, क्या लगता है आपको, एक बार फिर कहा जा रहा है या फिर यूँ कहें कि राजनीतिक गलियारों में ये खबर है कि दिवंगत Shiela Dikshit के निधन के बाद अब क्या पता कांग्रेस आला कमान नवजोत सिंह सिद्धू को Delhi का प्रदेश अध्यक्ष बना दिया जाए।
जी नवजोत सिंह सिद्धू जी की जो कुंडली है वो धनु लग्न की कुंडली है और इनकी जो राशि है वो वृश्चिक राशि है। इनके लग्न में केतु बैठे हुए हैं, दूसरे स्थान में शनि बैठे हैं, तीसरे स्थान में कोई ग्रह नहीं है, चतुर्थ स्थान में देवगुरु बैठे हुए हैं, पंचम में कोई नहीं है, छठे में कोई नहीं है और सातवें स्थान में राहु बैठे हुए हैं, अष्टम में कोई नहीं है, भाग्य स्थान में कोई ग्रह नहीं है और जो है दसम स्थान में बुध बैठे हुए हैं, उच्च के बुध हैं और एकादश स्थान में, ग्यारहवें स्थान में सूर्य और शुक्र की युति बनी हुई है और द्वादश स्थान में वृश्चिक राशि में चंद्रमा और मंगल विराजमान हैं। दशाएं जो लग रही लगी हुई हैं वो शुक्र की महादशा है और गुरु का अंतर चल रहा है। शुक्र जो है सूर्य के साथ बैठे हुए हैं, सूर्य आग है, सूर्य के संपर्क में जो आता है वो नष्ट भ्रष्ट हो जाता है। इनके भाग्य स्थान के स्वामी सूर्य भी नीच के हैं और ये सूर्य के साथ बैठे हुए हैं, शुक्र जिसकी महादशा चल रही है। और दशाएं जो लगी हुई हैं गुरु का अंतर है जो 1 फरवरी 2018 से 24 मई 2020 तक चलेगा। बृहस्पति जो है चतुर्थ स्थान में बैठ के केंद्राधिपति दोष लगाए हुए हैं और महादशानाथ से और छठे स्थान से आठवें स्थान पे ये शुक्र बैठे हैं। यह दो दशा है इनके लिए बेहतर नहीं है और चूंकि नीच के ग्रह के साथ इनका संयोग बना हुआ है तो इसमें इनको जितना बेहतर करना चाहिए, जितना मिलना चाहिए, जितनी इनको ऊंचाई पे जाना चाहिए, उनको नहीं ले जाएगा। यहाँ पे देखा जाए ये ग्रह जो अगर सूर्य नीच के हो जाते हैं तो कई करोड़ राज्यों को वो भंग कर देते हैं। इनका समय इधर काफ़ी बेहतर शुरू हुआ था, लेकिन ग्रह की दशाओं के और नीच संबंध होने के कारण इनको जितना लाभ मिलना चाहिए उतना लाभ नहीं मिला और गलत डिसीजन के कारण इनको परेशानियां लेनी पड़ी। अब थोड़ा संभल कर आगे बढ़ने की जरूरत है। 2020 मई के बाद से राहु का अंतर आएगा और राहु जो इनके सप्तम स्थान में बैठे हुए हैं तो उस समय थोड़ा संयमित होकर आगे बढ़ने की जरूरत है। अभी समय इनका मिला जुला हुआ है।
सर, जो कि अगर हम नवजोत सिंह सिद्धू जी के पास्ट की बात करें तो हाल फिलहाल में उनको पूरी तरह पॉलिटिक्स में उनका काफ़ी डाउनफॉल देखने को मिला। फिर चाहे हम बात करें कि तमाम चीज़ों को लेकर Captain Amrinder Singh के मंत्रिमंडल से नवजोत सिंह सिद्धू को अपना इस्तीफा देना पड़ा, उनके साथ उनकी नोकझोंक हुई। फिर हालांकि कहा जाता है कि राहुल गांधी के साथ नवजोत सिंह सिद्धू के करीबी रिश्ते रहे हैं और इसी के चलते एक बार फिर Shiela Dikshit के निधन से Delhi की कमान जो है वो नवजोत सिंह सिद्धू या फिर शत्रुघ्न सिन्हा को सौंपी जा सकती है। तो मैं जानना चाहती हूँ कि कितने आसार हैं उनकी कुंडली को देखते हुए, अगर आप बताएं कि क्या नवजोत सिंह सिद्धू यानी कि जब Delhi के कांग्रेस विधायक हैं फिर भी दूसरे राज्य के विधायक को या फिर कहीं दूसरे राज्य के नेताओं को Delhi की कमान सौंपी जा सकती नहीं जा सकती?
जी, इनका जो समय चल रहा है, समय के दृष्टिकोण से ग्रहों के अनुसार इनको शत्रुघ्न सिन्हा से ज़्यादा चांस है जिनको मिलने का, लेकिन थोड़ा अवरोध और विरोध होगा, लेकिन इनके मिलने के पूर्ण चांसेज हैं। समय जो है थोड़ा सा प्रतिकूलता वाला बना हुआ है। आप देखेंगे कि इनका कई शो मैंने देखा है, आप लोग भी देखते होंगे, तो ये बहुत बड़ा पुखराज पहने हैं। तो चूंकि इनका इनको रत्ने पे भी भरोसा है, इनके कुंडली में केंद्राधिपति दोष लगाए हुए बृहस्पति, जबकि इनको सूर्य और बुध का उपचार करना, ये इतना अच्छा बोलते हैं। इनका जो है आपको प्रेजेंस ऑफ माइंड जो है काफ़ी बेहतर है। क्यों बेहतर है? इसके कारण बुध इसके इनके उच्च के और दसम स्थान में बैठे हुए हैं। तो अगर ये सूर्य और बुध की अगर उपाय कर लें तो इनका कैरियर जो है काफ़ी बेहतर होगा और उत्तरोत्तर और बेहतर करते चले जाएंगे। इनको जितना बेहतर करना चाहिए उतना बेहतर नहीं कर रहे हैं। ग्रह दशाएं जो बता रही हैं उनके प्रतिकूल है। संयमित होकर आगे बढ़ने का उपाय करना चाहिए और सूर्यदेव के शरण में रहें, सूर्यदेव की उपासना करें और अपने से बड़े जो लोग हैं उनका मान सम्मान करें, उनकी बातों को मानें, उनकी अवहेलना न करें और उनको दिल न दुखाएं।
सर, बीजेपी का जब उन्होंने दामन छोड़ा तो बीजेपी की तरफ से उनके दरवाजे बंद हो गए हैं। वहीं मैं ये जानना चाहती हूँ कि कई बार विवादों में नवजोत सिंह सिद्धू फंसे, जिसके चलते खुद अंदर ही अंदर कांग्रेसी नेताओं ने उन पर सवाल उठाए और लेकिन फिर भी बावजूद इसके राहुल गांधी थे जो जिन्होंने उन पे कभी कार्रवाई नहीं की। तो ऐसे में जानना चाहती हूँ कि राहुल गांधी जी के साथ नवजोत सिंह सिद्धू की ऐसी क्या ट्यूनिंग है जो सबको देखने को मिलती है?
जी, राहुल गांधी की भी जो कुंडली है उनकी भी राशि वृश्चिक राशि है और इनकी भी राशि वृश्चिक राशि है। दोनों के राशियों के मालिक एक हैं, तो इन लोगों का संबंध जो है वो सह संबंध जो है बहुत अच्छा रहेगा और खासकर राहुल गांधी जी का स्नेह इनको हमेशा प्राप्त होगा। और ये भी ओजस्वी और बहुत तेजस्वी हैं, ये भी जल्दी कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। अगर ये भी कंप्रोमाइज़ किए रहते अपने वसूलों से, अपने वादों से, अपने आप से, तो अभी शायद ये बेहतर करते। चूँकि ये लोग, इनको अपना लगता है कि ये शब्द के भी बहुत धनी आदमी है और अंदर से इनका जमीर भी जिंदा है, तो इसके कारण इनको सही समय और सही ग्रह जो इनका साथ नहीं दे रहा है, इसके कारण इनको परेशानियां बनी हुई हैं।
लेकिन अगर बात करें पंजाब के मुख्यमंत्री Captain Amrinder Singh के साथ इनके रिश्तों में पिछले काफ़ी वक्त से खटास देखी जा रही है।
जी, काफ़ी पहले से आप देखेंगे 2000 आपको मैं बता दूं 17 के बाद ही से, चूंकि सूर्य जो है वो तेज है, वो प्रकाश है, एक सूर्य अस्त हो जाते हैं तो कुछ नहीं दिखाई देता है, तो इनका सूर्य का अंतर है, तो इनके जो भी बड़े लोग होंगे उनसे इनको शत्रुता हो जाएगी या वो लोग इनको नहीं पसंद करेंगे, इनके व्यक्तित्व को वो लोग नहीं समझ पाएंगे। तो इनको बेहतर से बेहतर संबंध बनाने का उपाय करना चाहिए, सूर्य के संबंधित उपचार करना चाहिए और अपने आप को बेहतर करने का प्रयास करना चाहिए और ख़ासकर अपने जो भी अधिकारी हैं, अमरिंदर सिंह हैं या आप जहाँ भी रहें, वहाँ पे उन लोगों के ऊपर कोई आरोप और प्रत्यारोप और कोई कटाक्ष नहीं करना चाहिए। लेकिन ये बता रहा कि ग्रह जो जब नीच के रहते हैं तो उस समय आप आप जहाँ पे रहते हैं वहाँ से नीचे गिरावट होती है। आप देखिए कपिल शर्मा का शो इन्होंने छोड़ दिया, छोड़ नहीं दिया, इनको हटा दिया गया। ऐसी कई सारी चीज़ें हैं जिसको लेकर इनकी परेशानियाँ। तो सूर्य जब नीच के रहते हैं तो अधः पतन कराता। आप जहाँ पे हैं, आपका हाइट अगर पाँच फीट है, अगर उन्नति का तो वो चार फीट कर देगा, वो तीन फीट कर देगा, आपको ऊपर नहीं बढ़ाएगा। तो ये ग्रह दशाएं जो बता रही हैं इनके प्रतिकूल है, इससे संबंधित इनको उपचार करना चाहिए और किसी भी प्रकार का कोई भी निर्णय जल्दीबाजी में नहीं लेना चाहिए। देखते हैं कि बहुत जल्दी जल्दी निर्णय लेने के कारण इनको परेशानियां ज़्यादा होती हैं। कोई ज़रूरत नहीं थी इनको पाकिस्तान जाने की, पाकिस्तान भी गए, वहाँ भी मर्माहत हुए, यहाँ भी परेशानी आपको झेलना पड़ा, वहाँ से आए एयरपोर्ट पर भी इनको झेलना पड़ा। तो कोई इसकी ज़रूरत नहीं है। ये तो पूरे, पूरे विश्व का सैर किए हुए हैं। तो अभी चीज़ों को जब ग्रह हमारा गड़बड़ हो और समय प्रतिकूल हो, जब बारिश हो रही हो, उस समय कपड़ा हम लोग नहीं सुखा सकते हैं, तो ठीक उसी प्रकार ग्रह हमारा जब प्रतिकूल हो तो संयमित होकर संयम करके अपने आप को आगे बढ़ाना चाहिए।
सर, मैं ये जानना चाहती हूँ, ठोको ताली अपनी वाक पटुता के चलते लोगों को अपनी तरफ मोहित करने वाले नवजोत सिंह सिद्धू ने हाल ही में जो 2019 के लोकसभा चुनाव हुए तो उसमें पीएम मोदी जी को खूब टारगेट किया, जिसके चलते जब कांग्रेस को हार का मुंह देखना पड़ा लोकसभा में, खासकर पंजाब में भी, तो इसके पीछे जो हार का ठीकरा था वो Captain Amrinder Singh ने नवजोत सिंह सिद्धू पे फोड़ा। तो ऐसे में मैं ये जानना चाहती हूँ कि क्या कहीं ना कहीं पीएम मोदी जी को सीधा डायरेक्ट टारगेट करना क्या नवजोत सिंह सिद्धू की बड़ी गलती रही है, और आगे भी क्या वो यही गलती करेंगे बार-बार?
नहीं, ऐसा करना इनके प्रतिष्ठा को धूमिल करेगा, क्योंकि ग्रह जो है वो बिल्कुल ठीक नहीं है। मुझे एक स्टोरी याद है, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं एक रास्ते से जा रहा था, एक बड़े, एक बहुत हेल्दी आदमी और मोटा आदमी रोड पे गिरा हुआ था, लोग उसको पाँव से मार रहे थे। एक छोटा बच्चा पाँच सात बरस का उधर से गुजरा और उसने भी उस व्यक्ति को दो लात मारा, जबकि उसका उससे कोई मतलब नहीं है, कोई संबंध नहीं, ना कोई रिश्तेदार है, ना झंझट हुआ, ना उस व्यक्ति ने उनको कोई परेशानी दिया। तो ग्रह जब खराब होता है तो जिसको कोई मतलब भी नहीं है वो भी आपको आके परेशान करेगा। तो इनका समय बिल्कुल ठीक नहीं चल रहा है, इसलिए संयमित होकर वाणी पे आप वाकपटुता बहुत अच्छी बात है, आपको समाज में लोग स्वीकारते हैं, लेकिन बहुत स्पष्टता जो है घर में ही लोग नहीं स्वीकार करता है। तो इसलिए इन सब चीज़ों पर इनको ध्यान देना होगा। लेकिन जैसा इनका व्यक्तित्व था, Cricketer में जैसे इनका कद बढ़ा, इस शायद हिंदुस्तान में बहुत कम ही लोगों का रिटायरमेंट के बाद इतना बड़ा इनका ग्राफ बढ़ा हो। तो इनको इस पे संयमित होकर आगे बढ़ना चाहिए, अन्यथा आगे भी परेशानियां हैं और परेशानी जो है इनको दावत दे सकती हैं। क्योंकि जब ग्रह नीच के रहते हैं तो उसमें परेशानी होती है, उसमें केस मुकदमा होता है, उसके ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगता है, आज से ज़्यादा संपत्ति को लेकर परेशानियां होती हैं। तो इससे संबंधित जो चीज़ है इस पर इनको संयम करना चाहिए, वाणी पे ध्यान देना रहिए, देना देना चाहिए। आप वाकपटुता रखें, बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप किसी के ऊपर आरोप प्रत्यारोप न लगाएं। इससे आपका ये जितना आरोप प्रत्यारोप लगाएंगे उतनी इनकी अपनी स्थिति और नाजुक होगी।
सर, मैं ये भी जानना चाहती हूँ कि क्या कारण है, या तो उनकी कुंडली में ऐसे कौन-कौन से योग बने हैं जिसके चलते हाल फिलहाल में बीते काफ़ी वक्त से खासकर Navjot Singh Sidhu की मान प्रतिष्ठा में गिरावट आई।
दशाएं जो लगी हुई हैं वो शुक्र का अंतर वाला है और शुक्र जो बैठे हुए एकादश स्थान में बैठ के जाके सूर्य के साथ बैठे हुए हैं, तो एकादश स्थान की जब दशा चलती है तो प्रचुर धन की प्राप्ति होती है और जो है नए रोग का सृजन होता है और अपने करीबी की को परेशानी होती है। आप देखें जब से ये शुरू हुआ है इनका प्रतिष्ठा धूमिल ही हुआ है 2017 के बाद से और इसमें परेशानियां ही हुई हैं। तो अगर ग्रह अच्छे रहते तो इनको ज़्यादा लाभ देता। इनके कुंडली में सूर्य नीच के हैं, चंद्रमा नीच राशि में है, तो इन सब चीज़ों को ध्यान देना चाहिए। प्रत्यक्ष ग्रह जो है वो सूर्य और चंद्रमा है, ये दोनों ग्रह इनके लिए गड़बड़ है, तो इस पे ध्यान देने योग्य और उपाय करने योग्य ये कुंडली है। इस पे अगर ये आगे बढ़ते हैं तो बेहतर करेंगे और थोड़ा वाणी पे ध्यान रखें, क्योंकि ज़्यादा स्पष्टता, किसी के ऊपर आरोप प्रत्यारोप और ज़्यादा जिद्दी होना, अपने आप को ही ज़्यादा जिद्दी बना के कार्यों को और ख़राब कर लेंगे। तो आप जिस फील्ड में हैं, जहाँ पे बढ़ रहे हैं, वहाँ संयमित होकर बढ़ें, यही आपके लिए बेहतरी होगी।
सर, क्या लगता है, मेरा ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ यही सवाल है, अगर कांग्रेस की तरफ से उन्हें Delhi की कमान सौंपी जाती है तो क्या आपको उनकी कुंडली को देखते हुए ऐसा लगता है कि क्या वो डूबती हुई कांग्रेस को एक बार फिर बचा पाएंगे?
समय इनका खुद का ही खराब है, लेकिन ये प्रयास बिल्कुल करेंगे। ये काफ़ी एनर्जेटिक हैं और मेहनती भी हैं। आप देखती हैं कि 24-24 घंटा भी काम करने वाले हैं, इलेक्शन में भी हम लोगों ने देखा, तो ये मेहनत करेंगे, कुछ बेहतर करने पहले से शीला जी के समय से कुछ बेहतर जरूर होगा, लेकिन जितना चाहिए। और मान लीजिए फर्स्ट डिवीजन के लिए आपको मार्क्स चाहिए 60% और आपको 50 आया, 58% आया, तो कोई मतलब नहीं है। तो उसी प्रकार ये प्रयास करेंगे, लेकिन पास करेंगे, फर्स्ट डिवीजन में दिक्कत है।
चलिए सर, हमसे जुड़ने के लिए और बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।